जिनको स्तन पे सूजन है माताओं बहनों को पत्ते के साथ में इसका एक और उपाय कर सकते हैं। इसके अंदर जो आने वाली फल की जो गिरियां हैं, यह बाज़ार में भी मिल जाता है। पका हुआ जो फल है, इसका जो परिपक्व जो फल है, उस फल की गिरी निकाल करके उसको आप पीसें, सिलबट्टे पे या मिक्सी पर बिल्कुल बारीक पीस लें, उसका पेस्ट बना करके यदि आप स्तनों पर लेप करती हैं तो उससे भी जो स्तन की गांठ, सूजन और पीड़ा है वह दूर हो जाती है। इसके पत्तियों का काढ़ा बना करके रस निकाल करके आप इस तरह से लाभ पा सकती हैं। जिनको पीलिया हो जाए, विशेष करके यदि मान लीजिए कि जो गर्भिणी माताएं बहनें हैं उनको कभी पीलिया हो जाती है तो उस समय पर बड़ी सावधानी की ज़रूरत पड़ती है। रक्ताल्पता जब वो एनीमिक हो जाती हैं तो ऐसी कोई औषधि नहीं है जो उनको तुरंत दिया जा सके या <clears throat> जो हानि रहित हो, क्योंकि उसमें बहुत सावधानी की आवश्यकता पड़ती है। उस स्थिति में ये चार पाँच ग्राम इन पत्तियों को कुचल करके आप काढ़ा बना करके यदि आप माताओं बहनों को प्रातः सायं पिला देते हैं तो इससे तुरंत लाभ हो जाता है। इसका रस निकाल करके भी आप पिला सकते हैं। ये तीन चार पत्तियों का, तीन चार ग्राम पाँच ग्राम पत्तियों को कूट करके थोड़ा रस निकाल लें, एक दो चम्मच, और प्रातः सायं या थोड़ा सा जल मिला करके पिला दें। इससे पीलिया या पीलिया जन्य जो उपद्रव हैं या लीवर की जो परेशानी है वो ठीक हो जाती है। यह बहुत ही एक उत्तम औषधि है पीलिया के प्रारंभिक स्थिति के लिए, चाहे वो सामान्य आदमी को हो, चाहे वह हमारी गर्भिणी मेरी माताएं मेरी बहनों को हो, उसमें यह अत्यंत लाभकारी प्रयोग है। जिनको हर रोज़ भयानक दर्द रहता हो पेट में, बड़ी बेचैनी होती हो, तो इसका एक बहुत अच्छा प्रयोग है। यदि आप कैस्ट्रोल ऑयल जो है उसको आप यदि दो चम्मच में थोड़ा नींबू निचोड़ लें, थोड़ा नमक मिला करके उसको मिक्स कर करके यदि आप ले लें, ऊपर से थोड़ा चाहें तो आप गर्म पानी पी लें, इसको आप करते हैं तो कितना भी भयानक पेट में दर्द हो, ये एक बहुत ही उत्तम औषधि है, उससे यह ठीक हो जाएगा। और जिनको कोलाइटिस है, एमोबाइसिस है और क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, कब्ज के लिए यह बहुत ही उत्तम रामबाण औषधि है। कब्ज के लिए ये निरापद भी है, ये आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, सभी को दे सकते हैं। रात को सोते समय आप दो चम्मच अरंड का तेल दूध में घोलिए और दूध को पी जाएं। मीठा मिलाना चाहें तो मीठा मिला करके आप दूध पी सकते हैं, नहीं मीठा मिलाना है तो वैसे भी पी सकते हैं। तो आप देखेंगे आपके पेट की समस्या, यदि आप इसको और भी अच्छा वो करना चाहते हैं तो आप बीस पच्चीस मुनक्के को बीज निकाल करके दूध में आप पका लें, पका करके उसको उबाल करके फिर आप उसमें अरंड का तेल मिला लीजिए। फिर आप देखेंगे सुबह आपका पेट आराम से साफ़ हो जाएगा, ना आपको होगी बेचैनी, ना होगी परेशानी, ना होगा पेट में ऐंठन।
तो ये बहुत निरापद और आंतों को भी शक्ति देने वाला, प्रायः आयुर्वेद के अंदर भी जो औषधियाँ पेट साफ करने की जो तीव्र औषधियाँ हैं, विरेचन की जो औषधियाँ हैं, वो हमारी आंतों को ज़्यादा लेने से नुकसान पहुंचाती हैं। सनाई की पत्ती है या जमाल गोट्टे जैसे जो तीव्र जो औषधियाँ हैं या काला दाना जैसे जो ज़्यादा पेट साफ करने वाले द्रव्य हैं, यह आंतों को कभी-कभी ज़्यादा समय तक लेने से नुकसान भी पहुंचाते हैं। उसके लिए हालांकि त्रिफला आदि थोड़े निरापद हैं, तो अरंड जो है इसमें आपका बहुत निरापद प्रयोग हो सकता है। पेट को साफ करने के लिए जो आंतों के अंदर जो एंजाइम्स नहीं बनते हों, रस पाचक रस नहीं बनता हो, वो रस भी इससे बनने लगेगा, खाया हुआ पाचन भी होने लगेगा, आंव का भी पाचन हो जाएगा। एमाबाइसिस और कोलाइटिस में भी यह काम करेगा, आपके अर्थराइटिस में भी यह हेल्प करेगा। यदि कोई बहुत कमज़ोर आदमी है तो उसको भी इससे नुकसान नहीं होगा और आराम से आपका पेट साफ हो जाएगा। तो पेट साफ करने के लिए अति उत्तम औषधि है यह अरंड का तेल। आप घर पे ला करके रख सकते हैं और आप प्रयोग कर सकते हैं। और जो मेरे किसान भाई आज गुजरात आदि क्षेत्रों में इसका, इसकी बड़ी मात्रा में खेती करते हैं, उससे उनका यह रोज़गार भी और बढ़ेगा।